आशिरवाद SPM चैनल पर आपका स्वागत है दीपक की आप इस आकर्ती को देखी रहे हैं इसमें बहुत सुन्दर सुन्दर चोटे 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 चंदर भी बने वे हैं इसमें आप अलग-अलग नाथों की शक्ति के दर्शन कर सकते हैं नीचे ओम भी बनावा है आप द्यान से देखेंगे तो आपको देखो अब ओम दिखेगा बिल्कुल नीचे लटका हुआ है द्यान से ओम बिल्कुल सपष्ट ओम बनावा है चंदर बने वे हैं शक्तियों का प्रभाव दिख रहा है क्योंकि जो नाथों के शक्ति है वो शिव के अवतार होते हैं, शिव के अंसमाने जाते हैं, तो उन वो धान करते हैं, तिरुशूल को ओम की पुजा करते हैं, शिवलिंग की वो पुजा करते हैं, वो रुदाक्ष को धान करते हैं, अपने बालों में, पुरे शरीर में, वो अपना जो जनेव भी पहनते हैं, तो वो शिऊपफज को अरपित करके नीले रंगा ही पैनते हैं, सफेद रंगा कभी नहीं पैनते हैं, वो अपने भूजन ग्रहन करने के लिए भी अलग से कटोरा रखते हैं, जिसमें वो अपना भूजन ग्रहन करते हैं। तो उनका जीवन बहुत सरल होता है पर शक्तियों से भरा होता है जैसे ये दीपक किया करती आपको बहुत सरल दिख रही होगी पर आप देखें इसमें आपको अलग-अलग रूप के दर्शन हो रहे हैं और जो ये ओम है जो नीचे लगा हुआ है बहुत ही प्यारा नजर आ तो चंदर को धान करने वाले शिव के सबसे प्रिये और आप सभी को पता है शिव को भी नाथ कहा जाता है स्वामी कहा जाता है तो शिव जी के प्रिये हैं चंदर, नाग और उनके बहुत सारे शिश्य, नंदी, ब्रंगी, श्रंगी और ऐसी ही आपको दीपक के दर्शन हो प्रते रहें कि